हेलो फ्रेंड्स, मैं बहुत ही टेस्टी और फटाफट से बनने वाली एक और पराठे की रेसिपी आपके सामने लेकर आई हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं, बहुत ही बढ़िया और बिना फटे और बिना कोई परेशानी के हम ये पराठे बना सकते हैं इस विधि से। तो ये मैं मूली के पराठे बना रही हूँ फ्रेंड्स। जैसे कि आप जानते हो, सर्दियों के मौसम में आलू के, मूली के, गोभी के मेथी के तरह तरह के पराठे लोगों को खाना बहुत पसंद आता है। तो मैं ये आपको मूली के पराठे बना के बताऊँगी जो बिल्कुल भी फटेंगे नहीं और बहुत ही अच्छे से बनेंगे। तो हम मूली को सबसे पहले अच्छे से छील लेंगे। तो मैंने ये दो मूली का, दो मूली के पराठे बना रही हूँ, ज़्यादा नहीं बना रही हूँ, मैंने, मुझे चार पाँच ही बनाने हैं इसलिए। तो मैंने दो मूली ले लिया है और इसको हम मीडियम वाले से क्रश कर लेंगे। इसको ज़्यादा बारीक भी नहीं करना, ना ज़्यादा मोटे में भी क्रश नहीं करना है, हमको मीडियम में ही रखना है इसका। तो मीडियम वाले से हम इसको क्रश करके सबसे पहले क्रश कर लेंगे छील के मूली को। देखिए किस ले रही हूँ मैं मूली को, तो बड़े आसानी से मूली किस जाती है फ्रेंड्स। तो इसकी क्योंकि हमको पराठे में फिलिंग बनाना होता है मूली के, इसलिए हमको इस प्रकार से हमको मूली को क्रश करना है। और देखिए मूली में बहुत ही पानी छूटता है, मूली पानी छोड़ देता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि थोड़ा सा इसमें बिल्कुल थोड़ा सा नमक डाल के रख देंगे दो तीन मिनट के लिए। तो मूली जितना भी पानी है वो पानी छोड़ देगा, इसलिए हम इसमें थोड़ा सा नमक डाल के रख देंगे दो तीन मिनट ही। और उसके बाद हम इसको देखिए क्या करते हैं, ये देखिए मूली में देखिए अच्छे से इसको हमको निचोड़ लेना है बहुत ही अच्छे से मुट्ठी से, या फिर हम इसको कपड़े में रख के निचोड़ लेंगे। तो इससे क्या है कि सारा पानी इसका निकल जाएगा। बहुत ही अच्छे से इसको निचोड़ के हमको इसका इस्तेमाल करना है, क्योंकि हमको इसकी फिलिंग बनाना है पराठे के लिए। और पानी रहेगा तो हम पराठे नहीं बेल पाएँगे, इसलिए हमको इसको पूरी अच्छे से इसको निचोड़ के इसका पानी अलग कर देना है। देखिए कितना पानी है इसमें मूली में। तो फ्रेंड्स एक बार ज़रूर मूली के पराठे भी बनाकर आप देखिएगा, इस प्रकार से बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और मूली तो जैसे कि आप जानते हैं पा, हमारे पाचन क्रिया के लिए, हमारी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, डाइजेस्ट सिस्टम को हमारा सुधारता है। तो और इसमें फ़ाइबर की मात्रा बहुत ही अधिक पाई जाती है। तो मूली हमको इस सीज़न में तो खाना ही चाहिए। ठंड के सीज़न में बहुत ही अच्छी मीठी ताज़ी ताज़ी मूलियाँ मिलती हैं। तो और मूली को हम वैसे भी सलाद के रूप में तो खाते ही हैं, लेकिन हम इसको पराठे भी बनाकर हम इसको खा सकते हैं। तो ये देखिए मैंने अच्छे से निचोड़ के एक बाउल में रख लिया है और उसमें मैं मसाला ऐड कर रही हूँ। तो मैं थोड़ी सी हल्दी, थोड़ी सी धनिया पाउडर, थोड़ी सी पीसी हुई मिर्च मिर्च मिर्ची पाउडर हमको इसमें ऐड करना है। और ये देखिए सबसे एक टेस्टी चटपटा मसाला है ये चाट मसाला। तो हमको चाट मसाला भी इसमें ऐड करना है। और ढेर सारी हरी धनिया पत्ती कटी हुई और दो चार हरी मिर्च कटी हुई, बारीक कटी हुई। तो सारे चीज़ों को हम ये क्रश की हुई मूली में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, अच्छे से हमको मिक्स कर लेना है। अब इसमें हम अलग से नमक नहीं डालेंगे क्योंकि चाट मसाला में नमक होता है इसलिए। तो हम इसमें नमक नहीं डालेंगे। और ये आटा जो नॉर्मली आटा होता है फ्रेंड्स, जो हम रोटी के लिए गूँथ के रखते हैं, वही आटा है। तो ये आटा को थोड़ा सॉफ्ट कर लेंगे, ज़्यादा हमको टाइट आटा नहीं रखना है। पराठे के लिए हमको थोड़ा सॉफ्ट ही आटा बनाना है। अगर हम तुरंत ही इसका डो बना रहे हैं तो तो मेरे पास ये पहले से ही मैंने डो बना के रख लिया था आटे का। तो नॉर्मली आटा है ये, इसमें हम कुछ भी नहीं डाले हैं। आप चाहे तो इसमें अजवाइन डाल सकते हैं। और ये देखिए, इस प्रकार से भी हम इसको, इसकी फिलिंग भर सकते हैं। तो छोटी सी हमको पूड़ी जैसा बना के इस प्रकार से फिलिंग भर के आप ध्यान से देखिएगा। मैं दो प्रकार से आपको फिलिंग भर के बताऊंगी पराठे में। तो देखिए, इस प्रकार से भी हमको राउंड में इसको फोल्ड कर लेना है ऐसा। तो ये बन जाते हैं गोल। देखिए, ये शेप आ गया गोल। इस प्रकार से भी पराठे बन जाते हैं फिलिंग में। जैसे हम आलू के भी इस प्रकार से ही बनाते हैं, उसी प्रकार से हमको इसकी भी बनाना है। ये देखिए, अब हम इसमें आटा, सूखा आटा लगा लेंगे और इसको हल्के हाथ से, बिल्कुल हल्के हाथ से हमको बेलना है ताकि फटे ना ये। बिल्कुल हल्के हाथ से हमको इसको थोड़ा बढ़ा लेना है पराठे को। ज़्यादा दबा के हमको नहीं बेलना है, बिल्कुल हल्के हल्के हाथ से इसको बेलना है। तो फिलिंग बाहर आ जाएंगे दबाने से। ये देखिए देखिए इस प्रकार से बन जाते हैं बहुत अच्छे से। अब इसको हम नॉन स्टिक तवे में या लोहे के तवे में, चाहे जिसमें भी आप इसको सेक सकते हैं। तो इसको मीडियम फ्लेम में ही हमको रखना है, सेकना है। और एक और मैं बना के बता रही हूँ। तो इसको एक लोई को हमको थोड़ी मोटी लेना है हमको इसका लोई। तो ये देखिए, इसको कटोरी नुमा जैसे बना लेना है हमको गोल गोल करके हाथ से ऐसा। ये देखिए अच्छे से बन जाते हैं इस प्रकार करने से। ये देखिए, अब इसमें भी हम फिलिंग भर लेंगे।
ये देखिए इजीली ये इस प्रकार से बन जाते हैं फ्रेंड्स ये। कोई ज़्यादा झंझट नहीं है बट थोड़ा ध्यान से हमको करना होता है ये। देखिए इजीली ये बन जाते हैं गोल, बिल्कुल। और फिलिंग भी बिल्कुल नहीं निकलते, अच्छे से लॉक भी हो जाता है ये। और हमको इसको इसको भी हल्के हाथ से बेलना है। तो बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही टेस्टी लगते हैं फ्रेंड्स ये मूली के भी पराठे। अगर आप कभी नहीं बनाए होंगे तो ज़रूर बना के ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा कमेंट्स करके। क्योंकि हम अक्सर आलू के, गोभी के तो बनाते ही हैं, मेथी के, लेकिन मूली के ज़्यादातर लोग नहीं बनाते हैं। इसलिए मैंने सोचा कि इसका भी वीडियो आपको दिखा दिखा देती हूँ, शेयर कर देती हूँ बनाकर। क्योंकि मैं अक्सर सीज़न में एक दो बार मैं मूली के पराठे ज़रूर बनाती हूँ तो मैं एक दूसरे तरीके से भी आपको बना के दिखाऊँगी अगली वीडियो में। तो ये तो मैं फिलिंग वाली भर के बताई लेकिन एक पुरानी विधि से भी मैं बता, बताने वाली हूँ आपको। तो देखिए इसको हम घी से या तेल से, जो भी रिफाइंड तेल है, हम इसको बना, सेक सकते हैं पराठे को। और लो मीडियम फ्लेम में ही इसको सेकना है ताकि फिलिंग अंदर तक अच्छे से सेक जाए पराठा हमारा, और कितने गोल और कितने बढ़िया दिख रहे हैं और बिल्कुल सॉफ्ट बनते हैं ये। तो गाइस आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके बताइएगा। हो सके तो आप अपनी फैमिली को, अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा मेरा वीडियो। अब जो भी मेरा वीडियो देखते हैं ज़रूर शेयर कीजिएगा। और मेरे चैनल में न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और ये हमारे टेस्टी टेस्टी गर्मा गर्म पराठे, मूली के पराठे बन के रेडी हैं सर्व करने के लिए फ्रेंड्स। तो आप भी बनाइए, खाइए और खिलाइए। और मैं ये टमाटर प्याज की बहुत ही चटपटी चटनी के साथ मैं ये पराठे परोस रही हूँ। देखिए कितने बढ़िया हमारे पराठे बन गए हैं मूली के। थैंक यू फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक ये देखिए कितनी बढ़िया सॉफ्ट पराठे बने हैं। बाय बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching guys.